तो दोस्तों whenever there is a crash in the market, there is a correction in the market or there is a fall in the market, that is the best time to grab the opportunity, ऐसे समय में बहुत सारे लोग जो है panic selling कर जाते हैं, भाग जाते हैं market से and then after one year, two year, three year वो देखेंगे कि वाओ यहां पे निफ्टी ने एक bottom बनाया था जो कि 15,500 होगा था और वहां से एक दो साल में शांदार return उनको हर stocks में देखने को मिलेंगे और वो opportunity वहां पे वो miss कर चुके होंगे क्योंकि उनने वहां पे panic selling कर दी थी, दोस्तों मैं यहां पर यह नहीं कह रहा हूँ कि 15,500 ही निफ्टी का एक bottom था, अभी तो कहानी बाकी है लेकिन जहां भी बने का definitely आप 2-3 साल में realize करेंगे कि यह एक bottom बन गया था, and you have witnessed that bottom, and believe me, राकेश जुन्जुनवाला, वारेन बफे, पीटर लिंच, इन लोगों ने जो crash market में देखें, अगर इन्हों ने उस समय पर अपनी holding को sell कर दिया होता, तो शायद आज आप इन लोगों के नाम नहीं जान रहे होते, इन लोगों को नहीं पहचान रहे होते, वहीं बात करें, पीटर लिंच की एक book है, One Up On The Wall Street, आप उस book को जरूर एक बार पढ़िए, वहाँ पे उन्होंने जो भी psychology discuss की है, आज की date से वो सारी psychology काफी हद तक मिलती जुलती है, उस समय पे भी war हुआ करते थे और किस तरीके से पीटर लिंच ने अपने देखने को मिले, तो वो एक सही समय होता है, कि आप वहाँ पे अपने जो cash reserve जो आपने use कर लिये थे in market crash के time में, उसको build up करिए, emergency fund को build up कीजिए, ताकि again फिर आपको future में इस तरीके से 15-20-15% का अगर market में correction देखने को मिले, तो उस समय आपके पास एक cash रहना चाहिए, एक stock markets related और mutual funds related ऐसी भेतरीन और शांदार वीडियो को सबसे पहले access करने के लिए, चलिए news की detail में आते हैं, तो यहाँ आप देख सकते हैं कि TCS जो है, उसकी deal हमें देखने को मिलती है, SGX के साथ, SGX क्या है, Singapore exchange है, जहाँ पे nifty के futures जो हैं trade करते हैं, और अब आप देख सकते है कि NSE, IFSC का भी जो future है, वो आपको SGX में trade करता हुआ देखने को मिलेगा, NSE, IFSC I hope कि आप लोग जानते होंगे, US के कुछ stocks हैं, जो आप directly इंडिया से अब उनको purchase कर सकते हैं, although यहाँ पे आपको stocks नहीं मिलेंगे, बट उन stocks के बदले, आपको एक receipt दी जाएगी, जो की एक guarantee देगी कि आपके पास उन stocks की उन levels पर holding है, तो यह news जो है काफी positive है, TCS के लिए ऐसी कई सारी deals हमें देखने को मिली है, in fact TCS जो है तो blockchain के भी deals में हमें देखने को मिला है, आज की अगर date की बात करें तो 1.73 percentage की जो है तो तेजी हमें देखने को मिली है, आप देख सकते हैं, यहाँ पर वेका नंजी from the TCS जो है तो उन्होंने जो एक statement दिया है, we are already testing and solution with two market infrastructure institutions and it will also live once and clear from the regulatory standpoint, तो आप देख सकते हैं कि company जो है blockchain की भी deal यहाँ पर लेती हुई देखने को मिल रही है, which is a very positive note, again TCS एक market leader है, multi bagger रहा है, बट market जो है आपका patience भी test करता है, अगर आप यहा एक दो तीन सालों में तो TCS ने आपको कुछ return नहीं दिया, as an investor यह आपका patience stress करता है, लेकिन अगर आप patiently hold करते हैं, business में आपको believe है, इस company के leadership में, management में आपको believe है, तो definitely long run में आपको एक बहुत बहुत बहुतरीन return यह stock देते हैं, stock की अगर बात करें, तो पिछले 6-7 महिनों से यह जो है, हमें consolidation phase में देखने को मिल रहा है, फिलहाल अगर perfect entry की बात करें, 3400 का बहतरीन इस stock में support है, जो की एक बहतरीन entry point हो सकती है, अगर यह stock आता है, तो फिलहाल आप देख सकते हैं, 1, 2 and 3 times इस stock ने यहाँ पर support लिया है जो लोग swing trade purpose पे लिये हैं और profit booking करना चाहते हैं, तो मुझे लगता है एक बार result आने दीजे, क्योंकि April के first, second week से यहाँ पर IT stocks के result आने शुरू हो जाते हैं, Infosys ने 13th of April का date जो है, अल्रेडी announce कर दिया है, तो वहाँ पर आपको at least इनके result तक एक अच्छी तेजी देखने को मिलेगी क्योंकि IT stocks ही हैं, जो कि COVID के भी बुरे दोर में एक बहतरीन performance दिखाए थे और बहतरी शांदार result जो है, इन stocks ने दिये हैं, तो definitely इनके result आने तक आपको इन stocks में तेजी देखने को मिल सकती, उसके बाद आप चाहें तो अपना profit booking 38, 50 के level से या फिर 4000 के level से कर सकते हैं, चलिए बात करते हैं, Sona BLW, बहुत बहतरीन stock है, आज की date में बात करें, 2% की तेजी दी है, वो बड़ी बात नहीं है, लेकिन बड़ी बात क्या है, कि कल के market के crash में भी, कल जब market गिरा हुआ था, तो इस stock ने वहाँ पे भी लगभग 2% की तेजी दिखाई थी, उसका reason यह है, कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे auto mobile और auto component manufacturing companies को, जो है, तो PLI scheme का benefit मिल चुका है, कि announcement आया है, उसमें कई सारी कमपनियां है, आप देख सकते हैं, मारुती सुजगी आपको देखने को मिलेगी, hero motocop देखने को मिलेगा, auto components की बात करें, तो भारत forge का यहाँ पे नाम देखने को मिलता है, Minda Industries के भी नाम आपको यहाँ पे देखने को मिलेगे, and none of, यहाँ पे जो है, Sona BLW के भी नाम आपको देखने को मिलेगे, तो इस तरीके से company जो है, PLI scheme का benefit ले सकती है, company के financials की बात करें, काफी अच्छे यहाँ पे growth आपको देखने को मिलेगी, इनके revenue और profit दोनों में promoter holding काफी शांदार है से stock में, और वहीं अगर FIIs की बात करें, तो FIIs ने फिलहाल profit booking की है, पिछले एक दो quarter में आप देखेंगे, almost 13% की यहाँ पे उनकी holding थी, mutual fund की बात करें, तो almost stable आपको यहाँ पे उनकी holding देखने को मिलेगे, देखें इसमें SIP करने के इसलिए मैं बार-बार इसलिए कहता हूँ, अगर आप यहाँ पे इस stock को देखेंगे, 500 का इसने bottom लगा दिया था, 600 का एक बार-बार यह support लेता हुआ हमें देखने को मिले है, और आज आप देखेंगे, 500 से लेकर के इस stock ने 644 तक के run-up पिछले कुछ trading session में दे दिये हैं, 100 points के यहाँ पे upside आपको देखने को मिलेगी, in fact यहाँ पे अगर हम बात करें तो यह अपने एक resistance zone पे आ चुका है, यहाँ से आप देख सकते हैं कि एक resistance आपको देखने को मिलेगा इस stock में, but from the long term perspective मुझे लगता है stock काफी अच्छा है, again यह अगर आपको 600 के आज पास मिलत है, बहतरीन entry point हो सकती है, 500 तो मुझे लगता है और भी अच्छी point यहाँ पे entry का बन सकता है, बात करते हैं, zubliant food की बहुत शांदार stock है और बहुत ही ज़्यादा इस stock ने यहाँ पे correction दिखा दिया है, इतना बड़ा correction, I think यह COVID के time पे भी आपको देखने को नहीं मिला था, reason यहाँ पे बहुत simple सा है, जो मैं आपको explain करने वाला हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यह लगभग 2013 से लेकर के 2017 का जो time था, इस stock के लिए काफी बुरा time था, in fact यहाँ से अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो इस stock ने लगभग 50% के correction दिखा दिये थे, और एक time आ इस company के अगर performance की बात करें, तो उसको काफी बुलंदियों तक ले गए थे और वही reason है, वही impact है, जो आपको यहाँ पे इसके stock price में देखने को मिला है, फिलहाल उनके पास other बहतरीन opportunity देखने को मिली है, यही reason है कि उन्होंने यहाँ पे resign कर दिया है, और although उनका जो June 2022 से ल यही reason है कि उन्होंने resign किया और उसको market ने काफी ज़्यादा negatively react किया है, but I think company के fundamentals वही रहेंगे, intact रहेंगे, और मुझे लगता है कि यह एक अच्छी opportunity होगी इस stock में entry करने के लिए, इस stock के support के अगर हम बात करें, तो already 2400 पर एक support हमें देखने को मिलता है, फर्दर अगर ग 1500 पर एक और support इस stock में आपको देखने को मिल सकता है, although इतना ज़्यादा downside expected नहीं है, क्योंकि correction काफी ज़्यादा इस stock में हो जाएगा, सिर्फ यहाँ पे leadership change होने की वज़े से, तो I think वो एक reason enough नहीं है, इस stock को इतना ज़्यादा गिराने के लिए, बात करें Asian prints की, आज लग founder रहा है अपने investors के लिए, लेकिन अगर आप पिछले कुछ समय में देखेंगे, तो इसने इतने ज़्यादा गिरावाट यहाँ पे COVID crash के बाद जब यहाँ पे crude oil के prices बढ़े थे, तब उसने इतनी ज़्यादा गिरावाट नहीं दिखाए थी, जितनी अभी अपने all time high से द देखने को मिले हैं, फिलाल crude oil के जो prices हैं वो $100 के भी नीचे फिसल चुके हैं और उसी का impact है कि अब हमें chemical के stocks में, paint के stocks में, aviation के stocks में तेजी देखने को मिलती है, लेकिन एक point यहाँ पे important है, note करने वाली की crude oil prices की वज़ा से जो यहाँ पे impact company के financials पर पढ़ता है, वो company direct pass on क कर देती है customers पर, कैसे करती है price hike करके, और petrol के prices की अगर मैं बात करूं तो वो ups and down होते रहते हैं, लेकिन यहाँ पे company एक बार price hike करती है, तो वो फिर वापस से reduce नहीं करती है, और यही reason है कि company की profitability आपको हमेशा बढ़ती हुई देखने को मिलेगी, crude oil के prices चाहे अप हो चाहे down हो, उससे long term में इनकी profitability पे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, यही reason है, आप देख सकते है company के revenue और profit आपको एकदम uptrend में देखने को मिलेगी, और अगर chart pattern पे बात करें तो काफी bullish signal हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है, अगर आप यहाँ पे देखेंगे इनकी candles को, तो यहाँ पे इन्होंने जो है तो bottom बनाया था, लगभग, almost इनका जो bottom आया था, 26.50 के आसपास हमें देखने को मिला था, और वहाँ से candle जो है काफी अच्छी हमें देखने को मिली है, और 29.60 का यहाँ पे एक resistance था, यहाँ पे इस candle ने उस resistance को भी break कर दिया है, तो further आने वाले time में इस stock में 32.50 का एक next hurdle देखने को मिलेगा, वहाँ तक इस stock में तेजी आपको देखने को मिल सकती है, और अगर यह resistance यह break करता है, तो 35.00 को आप जो है तो पहुँचते हुए देख सकते हैं, फिलाल बात करें ऐसे multi bagger stock की, तो यह जो stock है, यह आपको अगर 28.50 की level पर मिल तो एक पहतरिन entry point यहाँ पर हो सकता है, उसके बाद इसका जो next support होगा, वो 2500 हो सकता है, और उसके बाद इनका जो अगला support होगा, वो यहाँ पर 22.50 होगा, तो इन इन levels पर अगर यह stock कभी आपको मिलता है, तो मुझे लगता है कि यह opportunity miss नहीं होनी चाहिए, बात करें, HDFC bank क banking sector का एक leader रहा है, और अगर इनके आप fundamentals देखेंगे, इनके अगर आप pass देखेंगे, तो इस bank में कभी भी कोई भी dent आपको देखने को नहीं मिला है, फिलहार अगर news की बात करें, तो RBI ने जो इन पर restrictions लगाये थे, सारे restrictions लिफ्ट कर दिये हैं, आपको मैं जानकारी के लि हमें इस stock में देखने को मिला है, ये stock जो है, 1300 के नीचे भी चला गया था, और वहां से जो है तो एक अच्छी recovery हमें देखने को मिली है, इनफेक्ट आज के दिन भी लगभग 1.7% की तेजी इस stock में हमें देखने को मिली है, फिलहाल अगर बात करें, तो 1300 का level काफी बहतरी level था, मैंने पहले भी बोला था, कि अगर 1300 के आज पास मिलता है, तो इस stock में एक अच्छी entry की जा सकती है, उसके बाद कि अगर हम बात करें, तो लगभग 1190 के आज पास एक अच्छा support यहां पर आपको देखने को मिल सकता है, और अगर long term perspective से बात किया जाए, तो ये stock current market price मे भी कोई भी बुरा नहीं है, अगर आप यहां पे आगे के 5 से 10 सालों का विचार करके इसमें investment करते हैं, तो दोस्तों बात करें, यहां पे हैवल्स की 5% की तेजी हमें देखने को मिली है, वोल्टास की बात करें, लगभग 5% की तेजी यहां पे भी देखने को मिली है, जित यह टाइम ट्रेम पर अगर हम बात करें, तो 5 सालों में आप देखेंगे एक अच्छा मल्टीव अगर यह स्टॉक रहा है, ओल्टाइम चार्ट में भी यह स्टॉक ने बहुत ही बेहतरे इन रिटरंस जो है अपने investors को बना के दिये हैं, फिलहाल अगर हम इसके support की बात करे तो 11 सोपर आपको एक अच्छा support इस stock का देखने को मिलेगा, वहीं पर अगर हम फर्दर इसके support की बात करें, तो 920 के आसपास यहाँ पर एक और support आपको देखने को मिल जाएगा, यह सारे stock में आपको इसलिए mention कर रहा हूँ, क्योंकि अगर बात करें, वरुन ब्रिविजे लिमिटेड की, वोल्टास की, तो यह कुछ AC वाले SS stock होते हैं, या फिर summer से related SS stock होते हैं, जो कि long run में तो आपको return देते ही हैं, लेकिन यह थोड़े से cyclic भी हैं, जहाँ पर आप चाहे तो swing trade भी play कर सकते हैं, यानि कि winter के time पे January से 5 के time में, जब market में correction होता है, तो आप चाह करेंगे कि swing trade में आपको position कैसे लेनी है नीचे की level में और profit booking किस strategy में करनी है, जो कि एक भेतेरी strategy होगी ताकि उसमें आप maximum से maximum profit की booking कर सकें, तो आज की दोस्तों वीडियो में बस इतना ही, content अगर पसंद आया हो, then don't forget to like and subscribe, thanks for watching the video.